नमस्कार दोस्तों, बर्डिंग्स में आपका स्वागत है। होप करते कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। काफ़ी टाइम के बाद ये वीडियो बना रहा हूँ। ओके सो मैं अच्छा हूँ और उम्मीद करूँगा कि आप भी बहुत अच्छे होंगे। एक्चुअली क्या है कि मैं अपने लाइफ के साथ काफ़ी सारा एक्सपेरिमेंट करता हूँ। ओके अपने पर्सनल लाइफ के साथ काफ़ी एक्सपेरिमेंट करता हूँ और इसके पीछे एक रीज़न है कि जब मैं एक्सपेरिमेंट करूँगा तो उससे कुछ रिज़ल्ट आएंगे, उस रिज़ल्ट का फ़ायदा मुझे मिले या ना मिले मुझे नहीं पता, बट अगर हो सकता है कि लॉन्ग रन पे उस एक्सपेरिमेंट को अगर मैं एक डॉक्यूमेंट में बनाऊँ, और जो कि मैं कर रहा हूँ, मैं राइटिंग जर्नल करता हूँ अपने सारे एक्सपीरियंस का, तो वो एक्सपीरियंस बाद में हो सकता है कि अगले जनरेशन के लिए एक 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 नोट्स बन जाए। मैंने एक ज़िक्र किया था कि मुझे बहुत ही ज़्यादा फियर है समाज को लेके। समाज को लेके क्या फियर है कि समाज जिस डायरेक्शन में अभी जा रही है, अगर इसी डायरेक्शन में आगे चलती रही समाज, तो एक वक्त ऐसा आएगा जब समाज के पास ना तो अपना कोई एम्बिशन होगा, ना अपना कोई गोल होगा, और जिस सफ़र जिस सफ़र का ना कोई डेस्टिनेशन होता है वो सफ़र अक्सर बहुत ही ज़्यादा डरावनी होती है। मैं हमेशा कहता हूँ कि रास्ते ना पता हो चल सकता है, पर मंजिल का पता होना ज़रूरी है। अगर मंजिल नहीं पता होगी तो आप एकदम से भटक रहे हैं। देखो, भटकना उस मंजिल के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप let's say example, आपका कोई मंजिल है और आपको रास्ता नहीं पता है तो ऑब्वियसली आप भटकोगे, लेकिन आपको मंजिल पता है, बैक इन the game आपको मंजिल पता है। दो हज़ार इक्कीस में मैंने ये किताब पढ़ी थी, ओके, और मैं इसी किताब को कोट करके आगे बात करूंगा। ये किताब होमो सेपियंस है, नोआ हरारी की। और आपको विश्वास नहीं होगा कि मैंने 2021 में ये लाइन अपने किताब में लिख के लिख दी थी। मैं जब भी किताब खरीदता हूँ वहाँ पे कुछ ना कुछ, जब किताब खरीदता हूँ तो कुछ नोट्स डालता हूँ। तो मैंने डाला था नोट्स कि समाज को मैं अपने एक दृष्टिकोण से देखता हूँ और मैं चाहूँगा कि समाज की जो दृष्टिकोण हो वो एक ऐसे दृष्टिकोण हो जिस दृष्टिकोण में जो ओवरऑल डेवलपमेंट है उसकी बात हो रही हो। समाज गलत डायरेक्शन में कहाँ जा रही है? समाज में शिक्षा का महत्व बिल्कुल घट चुका है। शिक्षा का वास्तविक वास्तविक मतलब जो ज्ञान होता है वो समाज अब ठुकरा दी है। समाज शिक्षा का वास्तविक मतलब ज्ञान से एकदम बहुत दूर जा रही है।
अब सफलता का पैरामीटर चेंज हो चुका है समाज में। आप तभी सफल है जब आपके पास या तो आ, सरकारी नौकरी है या फिर आप किसी अच्छे जगह पे अच्छे ओहदे पे काम कर रहे हैं तभी आप सफल हैं। आपके पास कौन सी गाड़ी है ये आपके स्टेटस का पैरामीटर हो चुका है समाज में। So on so and so on. आपकी समाज में पहचान आपके सोशल मीडिया अकाउंट पे कितने लाइक्स हैं कितने फॉलोअर हैं उससे होती है। समाज आप किसके साथ उठते हैं बैठते हैं इससे आपका स्टेटस दिखता है, जो कि जैसा है समाज जैसा बनाती है वैसा ही आगे फ्यूचर बनता है। पर अगर ऐसे ही रहा तो समाज एक ऐसे डायरेक्शन में चली जाएगी जिस डायरेक्शन में शिक्षा का कोई महत्व नहीं रह जाएगा, शिक्षा एकदम शून्य की तरफ चली जाएगी। और और मुझे बड़ी हंसी आती है कि लगभग लगभग सत्तर हजार साल पहले जो होमोसेपियंस नामक प्रजाति थी वो आया, और हम उस होमोसेपियंस के अगले के अगले के अगले के किसी एक पैरा एक किसी एक स्टेज के हम लोग हैं। और जब सत्तर हजार साल पहले होमोसेपियंस आया, उससे जो हम इंसान में कन्वर्ट हुए वो एक लंबा सारा प्रोसेस है, बहुत ही लंबा प्रोसेस है। कॉग्निटिव रिवॉल्यूशन एक सबसे पहला रिवॉल्यूशन कॉग्निटिव रिवॉल्यूशन है। एंड अगर उस कॉग्निटिव रिवॉल्यूशन को आप ध्यान से समझने की कोशिश करोगे तो कॉग्निटिव रिवॉल्यूशन का मतलब ही होता है संज्ञानात्मक विकास। क्या मतलब? कॉग्निटिव, आप आप चीज़ों को कितना समझ सकते हो, that is called cognitive revolution. चार पैरों पे चल रहे हैं, क्या चार पैर ज़रूरी है चलने के लिए? तो मालूम चला कि नहीं, दो पैर से भी चल सकते हैं। फिर धीरे धीरे दो पैर पे चलने का इजाद हुआ। Those are the cognitive revolution. हम जानवर से मनुष्य बने और हम आज एक विकसित प्रजाति हैं। पर जिस तरीके से हम आगे बढ़ रहे हैं, मुझे डर है प्रजाति पे भी, हम अपनी प्रजाति को भी खो देंगे, क्योंकि अब समय ऐसा आ चुका है जब हम हमको अपने आप पे कंट्रोल नहीं है। मैंने एक्सपेरिमेंट किया, मैं ऑलमोस्ट काफ़ी टाइम स्पेंड करता था सोशल मीडिया पे। मैंने एकदम से सोशल मीडिया को बैक आउट किया। मैंने थोड़े टाइम तक एनालाइज किया कि मैं किस प्लेटफॉर्म पे ज़्यादा समय बिताता हूँ, and I found that was Instagram. And long back, like एक महीने पहले मैंने इंस्टाग्राम को हटा दिया। एंड यस, मैं बहुत सही हूँ, मुझे कोई दिक्कत नहीं है उससे एंड मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, जब लगेगा यूज़ कर लूँगा। But moral of the story कि मैं एडिक्ट नहीं हूँ या एडिक्ट नहीं था। बुक्स पढ़ना बिल्कुल कम हो चुका है लोगों के अंदर, कॉग्निटिव सोच नहीं है, फैक्ट्स पे कोई बात नहीं कर रहा है।
माइंड्स कैसे सोचती हैं उस पर कोई बात नहीं कर रहा है। सब सफलता और सफलता इसके होड़ में लगा हुआ है। स्ट्रेस, एंजाइटी, इनको मैनेज कैसे किया जाएगा कोई बात नहीं कर रहा है। कौन कितना पैकेज ले रहा है इस पे बात हो रही है। किसकी कौन सी जॉब लग गई उस पर बात हो रही है। कोई SSC में है वो कंपेयर करता है अपने आप को सिविल सर्विसेज से, कोई सिविल सर्विसेज में है, स्टेट सिविल सर्विसेज में है तो वो अपने आप को कंपेयर करता है सेंटर के सिविल सर्विसेज से, कोई let's take example उसमें है तो वो अपने आप को करता है। सो कंपैरेटिव एनालिसिस जो है पूरे समाज में भर चुकी है। उदाहरण आपको दिया जाएगा कि आपसे बेहतर वो है, और इस तरीके से हमारे दिमाग में सिर्फ और सिर्फ निगेटिव विचारधारा आ रहे हैं, निगेटिव बातें आ रही हैं, सिर्फ कॉम्पिटिटिव दुनिया बनाते जा रही है। एक सवाल छोड़ रहा हूं, मैं तो हमेशा सवालों से घिरा हुआ हूं, पर मैं एक सवाल छोड़ते छोड़ के जा रहा हूं इस वीडियो में। आज जो आप मेहनत कर रहे हैं उस मेहनत के बाद क्या? एक टाइम के बाद आप कॉलेज से बाहर निकल जाओगे, आपके पास जॉब भी आ जाएगी। Question is for you, what after? उसके बाद क्या? Just open your notebook and try to find out. Publicly तुम्हें कमेंट करने के लिए नहीं बोलूंगा, okay, but the moral of the story कि उसके बाद क्या? ओके, घर खरीद लिए, उसके बाद क्या? एट the end ये सारा काम हम 40 के बाद, 40 के 35 टू 40 हम कर लेंगे, बट आफ्टर क्या? Signing off.